नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GK FLASH ON में। आज हम काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी कि Ctet July 2024 की बात करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अभी जो पिछली बार जनवरी का जो सीटेट हुआ है, 21 जनवरी को आपका एग्जाम हुआ था और एक महीने में आपका रिजल्ट आ गया। 17 फरवरी को उसका रिजल्ट आया था, एक महीने से पहले ही। तो बड़ी ताज्जुब की बात है कि केवल और केवल 14-15 लाख में से 1 लाख बच्चे पास हुए हैं। और ऐसे ही जूनियर का ले लो आप, या पेपर 1 या पेपर 2, यानी कि प्राइमरी या जूनियर, किसी का भी ले लो आप, एक एक लाख ही बच्चे पास हुए हैं। दोनों में ही काफी बेकार लेवल रहता है बच्चों का। और जबकि इसमें कोई ऐसा भी नहीं है कि आप 1 लाख ही पास हो सकते हो, आप पूरे के पूरे 20 लाख पास हो सकते हो। जितने बच्चे फॉर्म डाले वो सब पास हो सकते हैं। फिर भी इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है ये एग्जाम क्योंकि आप उसमें कुछ ऐसी मिस्टेक कर देते हो जिसकी वजह से वो आपका पास करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हम उन्हीं बिंदुओं को, जितने भी पॉइंट्स हैं उनको सबको क्लियर करेंगे। सबसे पहला पॉइंट मैंने मेन मेन पॉइंट ले रखे हैं, इनसे सारे पॉइंट कवर हो जाएंगे आपके। पहला पॉइंट ले रखा है ctet पास कैसे करें, पेपर 1 और पेपर 2, ये दोनों हम बात करेंगे। और दूसरा पॉइंट है सीटेट का सच। एक जो सीटेट का सच है, यानी कि सीटेट की सच्चाई, रियलिटी क्या है, सीटेट असलियत में इसको पास कैसे करना है, कितना कठिन होता है, कितना सरल होता है और कहां से इसके क्वेश्चन आते हैं, ये सब बातें आज हम इसमें करेंगे। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा अपना एक्सपीरियंस। तो मेरा जो भी एक्सपीरियंस, मैंने कैसे ctet पास किया, कितना पढ़ाई की मैंने, उसके लिए वो सारी बातें आपको बताऊंगा। हालांकि मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन आज फिर से मैं अपने पूरे एक्सपीरियंस दोबारा शेयर करूंगा आपके साथ। तो ctet पास कैसे करें, पेपर 1 पेपर 2। जब हम पिछले रिजल्ट देखते हैं तो काफी बच्चे उसको आ, ये सोचते हैं सीटेट बहुत ही कठिन चीज होता है, कठिन एग्जाम होता है, इसमें पता नहीं क्या क्या सिलेबस होता है। जबकि जब आप देखते हैं नोटिफिकेशन आते ही आपको उसका पूरा सिलेबस एकाएक टॉपिक लिख के देते हैं। सीडीपी हो या मैथ हो, हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश की जगह आप संस्कृत भी ले सकते हैं और भी कोई लैंग्वेज ले सकते हैं अपनी। और इसके बाद फिर आता है ईवीएस। हर एक का वो एक एक चैप्टर का नेम लिखते हैं सिलेबस में, डिटेल में उनका सिलेबस दिया होता है। ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ ईवीएस लिख दिया फिर कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए। फिर भी क्या है कि आप उसको पास करने में बड़ी दिक्कत महसूस करते हैं। तो इसको पास करने के लिए आपको दो चीज पता होनी बहुत जरूरी है। पहली चीज कि सीटेट में क्वेश्चन आते कहां से हैं। तो सीटेट में अगर आप पीआरटी का पेपर दे रहे हो पेपर 1, तो उसके क्वेश्चन कक्षा 3, 4, 5 की किताब से आते हैं।
अब वो कौन सी किताब है? एनसीईआरटी की। अगर आपने एनसीईआरटी की आ, हिंदी की किताब, इंग्लिश की किताब, फिर ये हिंदी की से हिंदी कवर होगी आपकी, इंग्लिश की से इंग्लिश, फिर ईवीएस, ईवीएस तीन चार पांच से ही चालू होती है तो उससे आपकी पूरी ईवीएस कवर हो जाएगी। फिर इसके बाद आती है आपकी मैथ, मैथ भी आपको तीन चार पांच की ही पढ़नी है। फिर इसके बाद आती है आपकी आ, सबसे मेन सीडीपी। सीडीपी की आप बोलेंगे कोई किताब नहीं है, तो सीडीपी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि इसके जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं उसकी अगर आपने क्वेश्चन एक एक नोट कर लिया और वो चैप्टर वाइज उसी क्वेश्चन को जहां से आया उस टॉपिक को पूरा क्लियर पढ़ लिया तो अब तो काफी सीटेट की इतनी बुक्स आने लग गई हैं एनसीईआरटी बेस्ड और वो सब, जबकि सीडीपी स्टार्ट तो इलेवेंथ क्लास से होती है, लेकिन एक टीचर को इतनी नॉलेज होनी चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग वो सब्जेक्ट आपके पीआरटी हो या जूनियर हो दोनों में रखा गया है। अब मैंने आपको इतनी बुक बताई है एनसीईआरटी की, ये सिर्फ ऐसा तो है नहीं कि आपको ये बुकें पढ़ने से पूरे तीस नंबर आ जाएं एक सब्जेक्ट में। क्यों नहीं आते? क्योंकि उसमें जो ईवीएस है वो भी पंद्रह नंबर का सब्जेक्ट से रिलेटेड पूछेगा, मैथ है वो भी पंद्रह नंबर का, सीडीपी, हिंदी, इंग्लिश, ये सब पंद्रह नंबर के आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड आएगा। यानी कि आपका पिचहत्तर नंबर का पेपर होता है सब्जेक्ट से रिलेटेड और बाकी के पिचहत्तर नंबर का होता है आपका पेडागोजी वाला। तो पेडागोजी वाला तो हम देखेंगे अभी कहां से कवर करेंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि जितनी मैंने आपको बुक बताई है इससे आपका सिर्फ और सिर्फ पिचहत्तर नंबर का कवर होगा। तो ये एग्जाम होता है आपका डेढ़ सौ नंबर का, आप सबको पता है। डेढ़ सौ नंबर में सिर्फ और सिर्फ आपके पिचहत्तर नंबर कवर होंगे। अब बात करेंगे हम पेपर टू की। पेपर टू के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ छह सात आठ ये तीन क्लास की आपको किताब उठानी है, मैथ और साइंस की। अगर आपने मैथ साइंस है आपके पास तो आपको मैथ साइंस उठानी है, और वो सारी अगर आपने कवर कर ली तो ऑटोमेटिक आपके साइंस और मैथ में साठ क्वेश्चन आते हैं। साठ में से आपके जो थर्टी क्वेश्चन सब्जेक्ट वाइज होते हैं वो आपके पूरे पूरे क्वेश्चन फंसेंगे, एक भी क्वेश्चन उन बुक से बाहर नहीं जाता है। अब बात करेंगे हम, अगर आपके पास एसएसटी है, आर्ट साइड है, एसएसटी है तो आपको सिर्फ और सिर्फ एसएसटी के ही सब्जेक्ट पढ़ने हैं सोशल साइंस के, जिसके तीन सब्जेक्ट होते हैं कक्षा छह से ही। एक तो आपका होता है राजनीतिक शास्त्र, यानी कि जो संविधान वाला होता है नागरिक शास्त्र, और दूसरा आपका होता है भूगोल जियोग्राफी, और तीसरा आपका होता है हिस्ट्री। छह सात आठ की आपने हिस्ट्री और भूगोल और आपने इसका संविधान वाला जो राजनीतिक शास्त्र होता है वो, अगर आपने ये तीन चीज पढ़ ली, ये तीन सब्जेक्ट, तो आपके एसएसटी में पूरे तीस क्वेश्चन वहां से फंसेंगे। अब बात आती है बाकी के पचहत्तर नंबर आप कहां से करेंगे। तो ये मैंने अभी इसका एक पार्ट बताया। दूसरी मेन चीज इंपॉर्टेंट होती है प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हुए हैं उन क्वेश्चन को आपको अच्छे से पढ़ना है डिटेल में। डिटेल में कैसे, ये देखिए आप एक बुक, ये जो घटना चक्र की बुक है, इसमें जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हुए हैं अभी तक, उन सब की एकाएक क्वेश्चन की डिटेल दी है। यानी कि जैसे क्वेश्चन का आंसर तो सिर्फ एक लाइन का होता है ऑब्जेक्टिव, लेकिन इसमें उससे रिलेटेड बाकी के आ, उसके जितने भी उससे रिलेटेड, चाहे उसके लाभ हो या हानि हो, उस चीज से रिलेटेड सब कुछ बताते हैं वो उसकी। यानी कि एक तरीके से आपको उस टॉपिक को जो क्वेश्चन आया है उसको वो पूरा क्लियर कर देता है एक ही क्वेश्चन। अगर आपने जैसे कोई भी एग्जाम इंपॉर्टेंट का वो आ, कैसे उसको क्लियर करना आसान होता है कि हमको पता पड़ जाए कि उसमें क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं। तो अगर ये तो अब जितनी जितनी सीटेट लेट होता जा रहा है, जितने साल बाद होता जा रहा है, सब कहते ही हैं कि कठिन आ रहा है, कठिन आ रहा है, लेकिन अब उतना ही सरल होता जा रहा है साल दर साल। क्यों? पहली साल किसी को पता नहीं था कहाँ से आ रहा है, दूसरी साल सिर्फ एक ही बार के पेपर का एक्सपीरियंस था, तीसरी साल दो बार के पेपर का, ऐसी अब ये हो गए दस बारह साल। और अब तो जब से ऑनलाइन वाले पेपर हुए हैं, पहले ऑनलाइन अभी बीच में चालू हुए थे, अब फिर ऑफलाइन होने लगे, तो ऑनलाइन वाले में पेपर मीटिंग में हुआ करते थे कि आज दो मीटिंग में, कल दो मीटिंग में, परसों दो मीटिंग में, ऐसी पंद्रह बीस दिन चलेंगे तो तीस सेट हो गए आपके। अगर आपने इतने सेट कर लिए तो फिर आपको सब समझ में आ जाएगा कौन सा क्वेश्चन कहाँ से बन रहा है, कैसे बन रहा है। अब मैं आपको सबसे मेन चीज सीटेट का सच बताने वाला हूँ। सीटेट दुनिया का, दुनिया का छोड़ो, भारत का सबसे इजी एग्जाम है। ये इसकी सीटेट की सच्चाई है। क्या है? सबसे इजी, सबसे सरल एग्जाम। अब ये कैसे है वो मैं अभी आपको प्रूव करूंगा और आप खुद से आप, आ, इसको कहेंगे कि हाँ वास्तव में सबसे सरल है। क्यों सबसे सरल बोल रहा हूं मैं इसको? इसमें आप अगर एक बार इसकी एक टोन होती है सीटेट के हर एक क्वेश्चन की, जितने भी पेडागॉजी क्वेश्चन होते हैं उनकी एक टोन होती है, और जो पेडागॉजी के आ, से हटके अलग जो क्वेश्चन होते हैं पचहत्तर, वो मैंने आपको बता दिए, वो सारे आपके एनसीईआरटी में से आते हैं, पीआरटी के तीन चार पांच की किताब में से आते हैं और जूनियर के छह सात आठ की में से आते हैं। अब सबसे सरल एग्जाम ये क्यों है? क्योंकि इसकी एक टोन होती है। हर एक क्वेश्चन में आपको तीन ऑप्शन दिए होते हैं, ए बी सी डी। अब इनमें से एक क्वेश्चन का जो ऑप्शन होता है वो ऐसे अगर भरा दिखे आपको हर बार पहले से ही, तो आप आपसे कहेंगे अब इसमें आंसर ढूंढना है आपको, या फिर आंसर छोड़िए, मैं आपसे बोलूंगा कि ये चार गोले दिए, इनमें से भरा गोला कौन सा है, तो आप सीधे बोलेंगे ये ये वाला गोला भरा हुआ है, ए सी डी को छोड़कर जो गोला भरा है ये भरा हुआ है। और आपको पता है ए बी सी डी है, अगर चारों खाने में आपसे पूछूं कौन सा गोला भरा है तो आप बोलेंगे जब यहाँ पर बी नहीं दिख रहा है तो बी भरा हुआ है। ऐसे सीटेट के आंसर होते हैं। जिस दिन आप उसकी टोन पकड़ना सीख गए, हर एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए होते हैं, चारों क्वेश्चन के जो ऑप्शन होते हैं उस क्वेश्चन के चार ऑप्शन में आपको बिल्कुल साफ दिखाई देगा उसका आंसर, जिस दिन आप उसकी टोन पकड़ना सीख गए तब। अब ये टोन पकड़ना कैसे सीखेंगे आप क्वेश्चन की, एक उसकी जैसे कहते हैं ना कि एक आ, साइकिल चला रहे हैं, पहले सीख रहे हैं तो कभी हैंडल देखते हैं तो उसके पैडल मारना भूल जाते हैं, और पैडल मारते हैं तो हैंडल देखना भूल जाते हैं। इस चक्कर में साइकिल चलाना बहुत ही बच्चे काफी बार गिरते भी हैं साइकिल चलाते चलाते, सीखते सीखते। तो जब उनकी टोन बन जाती है हैंडल पर और पैडल पर, दोनों पर उनका ध्यान फोकस होने लगता है, तो साइकिल अपने आप उनकी चलने लग जाती है और वो सीख जाते हैं बड़े आसानी से। फिर ये बताइए, आपको कभी साइकिल सीखने के बाद ये लगा है कि ये साइकिल चलाना कठिन चीज थी कभी मेरे लिए? आपके दिमाग में कभी भी नहीं आया होगा ये। से, सेम इसी तरह सीटेट है। जिस दिन आप इसकी टोन एक बार आपकी जो बैठ गई इसके साथ टोन, कि जो क्वेश्चन है चार ऑप्शन में से आप इसकी टोन समझ गए, तो आपको चार में से एक आंसर साफ दिखेगा बिल्कुल, और वो भी ऐसे दिखेगा जैसे आपको ये लगेगा कि ये चार में से एक में रंग भरा हुआ है। अब ये बताना जितना सरल आपको अभी लग रहा है कि इसमें बी में रंग भरा हुआ है, उसी तरह से आप जब सीटेट का क्वेश्चन पढ़ेंगे एग्जाम हॉल में, तुरंत देखते ही बताएंगे कि इसका आंसर ये है, ये तीनों बकवास है। फिर अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे, तुरंत बताएंगे कि इसका आंसर ये है, ये तीनों बकवास है। तो सेम ऐसे ही सीटेट के हर एक क्वेश्चन में, हर एक सब्जेक्ट में, और जितने भी सब्जेक्ट पंद्रह पंद्रह सबके होते हैं, सीडीपी के, मैथ के, इंग्लिश के, हिंदी के, अगर आपकी ये टोन पकड़ में आ गई तो आपको उसका आंसर क्लियर दिखेगा। अब मैं आपको बताऊंगा ये टोन पकड़नी कैसे है। सबसे पहली बात, इसके एनसीईआरटी से इसका कोई मतलब नहीं, क्योंकि आप सबसे ज्यादा कंफ्यूज होते हैं पेडागोजी में। आप बच्चे एनसीईआरटी में भी पंद्रह सब्जेक्ट वाले नंबर क्यों नहीं ला पाते हैं, उसका रीजन ये है कि वो एनसीईआरटी में से पढ़ते ही नहीं है। पढ़ते हैं तो एक बार पढ़ने का दोबारा रिवीजन नहीं करते। और एनसीईआरटी किताबें ऐसी हैं कि जब तक तीन चार बार उनका रिवीजन ना कर लो तब तक वो दिमाग में घुसती नहीं, क्योंकि वहां पर सब चीज एक कहानी की तरह बताया गया है। वहां पर ये नहीं है सीधे सीधे फैक्ट देकर क्वेश्चन का इसका ये आंसर, इसका ये आंसर। और जब हम एक कहानी पढ़ते हैं तो हमको पूरी कहानी ध्यान रहती है, उसमें से कोई एक पॉइंट पूछेगा हमसे तो वो तभी ध्यान रहेगा जब हमने उसको काफी ध्यान से पढ़ा हो। और काफी ध्यान से हम जब ही पढ़ पाएंगे जब उसको तीन चार बार पढ़ेंगे, क्योंकि ये एक हमारे लिए पढ़ाई की ऐसी चीज हो गई है कि अगर आपको एक मूवी दिखा दें तो तो आप तुरंत उसकी पूरी कहानी बता दोगे, लेकिन एनसीईआरटी में से अगर आपसे कोई पाठ पढ़ाएंगे तो एक बार पढ़ने के बाद थोड़ी देर बाद आप उसको भूल जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें हमारा पूरा फोकस नहीं होता है। तो जब आप उसको तीन चार बार पढ़ लेंगे तो आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। रही बात टोन के लिए, तो पेडागोजी को आपको समझने के लिए इसके जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर में क्वेश्चन आ चुके हैं, जितने भी पुराने पेपर हो चुके हैं, उनके क्वेश्चनों को बिल्कुल ऐसे सॉल्व करना है जैसे कि आप अभी एग्जाम हॉल में बैठे हो। और ये डेली करना है आपको, एक दिन नहीं, डेली। और जब आप इसको डेली करते रहोगे तो ज्यादा से ज्यादा छह से सात दिन लगेंगे आपको उसके साथ टोन मिलाने में, और आपको समझ में आ जाएगा फिर कि इन चार में से एक आंसर कैसे ढूंढा जाता है। फिर जिस दिन आपको, सीधी सी बात है, हर एक चीज में थोड़ा टाइम लगता है प्रैक्टिस में। जैसे कि आप साइकिल चलाने के लिए सीखने में थोड़ा टाइम लगाते हैं, कोई टाइपिंग करना चाहे कंप्यूटर पे तो उसमें भी थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जब सीख जाते हैं उसके बाद वो स्पीड ऑटोमेटिक बढ़ती चली जाती है। ऐसे ही आपको शुरुआत में थोड़ी दिक्कत होगी, आपको लगेगा कि मुझे मेरे से नहीं हो रहा है, मेरे पास मेरे समझ में नहीं आ रही है पेडागोजी, लेकिन जब आपके समझ में आने लग जाएगी तब आपके साथ यही होगा। जैसे अभी यहाँ पर इतने में एक आपको डार्क सर्कल साफ दिख रहा है, उसी तरह से आपको चार में से एक आंसर साफ दिखेगा। मेरा एक्सपीरियंस ये है कि मैं आपसे कह रहा हूँ डेली एक पढ़िए, डेली एक पढ़िए। मैंने एक ही पेपर डेली पढ़ा था, तो प्रीवियस ईयर पेपर मैंने डेली एक ही पढ़ा था, और उस बार जब पहली बार दिए थे तो मेरे 97 मार्क्स आए थे, बस थोड़े से, लेकिन पास करना था और उसी टाइम मेरी डीएलएड खत्म हुई थी, तो कोई टेंशन की बात भी नहीं थी। अब अब क्या है, जब मैंने दोबारा दिया तब तक मेरे ये टोन समझ में आ गई थी, तो बिना पढ़े सीटेट में मेरे 108 नंबर आए थे पीआरटी में, आप देख सकते हैं इस रिजल्ट में। ठीक है, ये बिना पढ़े क्यों आ गए? क्योंकि टोन समझ में आ गई। अब रही बात जो फैक्ट वाले क्वेश्चन थे, नंबर कहाँ कम हुए होंगे, जहां फैक्ट वाले क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि ना तो मैंने छह सात आठ की एनसीईआरटी की किताब, ना मैथ की पढ़ी थी, ना साइंस की पढ़ी थी, तो मैथ साइंस में जूनियर में कम थे। और रही बात पीआरटी की, पीआरटी में ना तो मैंने तीन चार पांच की ईवीएस पढ़ी थी, ना मैथ, ना हिंदी, ना इंग्लिश, कुछ नहीं पढ़ा था, सीधे जाके पेपर दे दिया। तो फैक्ट में कम हो जाते हैं नंबर अगर आपकी पेडागोजी पर पकड़ सही हो तो। तो ऐसा होता है। तो ये कोई सफाई नहीं दे रहा हूं मैं, बस आपको ये बताना चाह रहा हूं कि एग्जाम कितना सरल होता है, बहुत सरल। अब आपको दो चीज करनी होती है कि एक तो इसका निरंतर अभ्यास, दूसरा इससे बिल्कुल डरना नहीं है। अगर आप डरने लग जाते हो तो आपका अभ्यास से जो आपकी प्रैक्टिस है उससे फोकस कम हो जाता है, और जब किसी भी चीज में आप हंड्रेड परसेंट नहीं देंगे तो ऑटोमेटिक सीधी सी बात है कि उसका हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा भी नहीं। तो ये सब था मेरा एक्सपीरियंस और सीटेट का सच, जो सबसे सरल एग्जाम होता है। अगर आप इसकी टोन पकड़ लेते हो तो इसको पास कैसे करें वो मैंने आपकी दोनों चीज बता दी। फैक्ट के लिए आपको एनसीईआरटी पढ़ना है और इसके जो पेडागोजी होते हैं उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर पेपर के जितने भी क्वेश्चन हैं सबको डिटेल में पढ़ना है। बुक मैंने ये दिखाई है, ये मेरे हिसाब से काफी अच्छी है, ये घटना चक्र की जो बुक है। और उसके अलावा आपको जो भी मार्केट में बुक अच्छी लगती है आप वहां से पढ़ सकते हैं, किसी की मैराथन देखनी है आप वहां से पढ़ सकते हैं, जो आपका मन हो वो आप कर सकते हैं। लेकिन मैं तो देखता हूं कि जैसे कि जैसे 20 लाख बच्चे फॉर्म भर रहे हैं तो 20 लाख बच्चों को पास होना चाहिए। यहाँ कोई मेरिट तो लग नहीं रही है कि आपको सिर्फ इतने ही बच्चे पास होंगे और इसके बाद के अगली बार देखें, ऐसा तो कुछ है नहीं। तो यहाँ पर आपको अटकने से या रुकने से कोई जरूरत नहीं है, आपको ये पहली बार में ही पास करना चाहिए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you.